हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYAEDUCATIONHUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, देखिए आज के वीडियो लेक्चर में हम अब मैं आप लोगों को एटॉमिक स्ट्रक्चर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ बताने वाली हूँ। बहुत सारा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आज हम लोग सीखने वाले हैं और इसके साथ साथ हम लोग बहुत सारा ऑब्जेक्टिव का प्रैक्टिस भी करने वाले हैं। ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है आप लोगों से, which of the following ion is isoelectronic with CO. तो सबसे पहले मैं आप लोगों को समझाना चाहती हूँ ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक वो होता है जिसमें सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। आइसो इलेक्ट्रॉनिक कौन होता है आप लोगों को, जिसमें सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। तो चलिए हम लोग सभी का इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं और हम लोग बताते हैं सीओ का, सीओ के साथ आइसो इलेक्ट्रॉनिक कौन सा होगा। तो देखिए इस पहले तो सबसे पहले सीओ का ही चेक कर लीजिए, तभी तो सब में चेक कीजिएगा। तो देखिए सीओ में नंबर, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे चेक करते हैं, सी मतलब कार्बन, ओके। तो कार्बन कितना नंबर पे आता है, कार्बन आता है आप लोगों को सिक्स नंबर पे, और ऑक्सीजन कितना पे आता है, ऑक्सीजन आता है आप लोग को एट नंबर पे। तो आप लोग को एट और सिक्स कितना हुआ, फोर्टीन। तो आप लोगों का सीओ का नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हुआ, फोर्टीन, ओके। तो चलिए सीओ का तो आप लोग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालिए। अब हम लोग ये सभी ऑप्शन को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, सी एन माइनस, कार्बन का कितना होता है छः और नाइट्रोजन का कितना होता है सात होता है, ओके। और यहाँ पे एक माइनस वन दिया हुआ है तो यहाँ पे एक प्लस वन हो जाएगा। तो क्या होगा, सात छः तेरह एक चौदह। तो इसका आप लोगों को बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है, सी एन माइनस वन जो है इसका ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक है सी ओ के साथ। बाकी सबका भी चेक कर लेते हैं क्या है। तो देखिए ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीजन टू है तो एक ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है एट, तो ओ टू है तो मतलब सिक्सटीन हो गया, और यहाँ प्लस है तो ये प्लस वन है ना, ये प्लस वन है तो यहाँ पे एक माइनस हो जाएगा। तो ये आप लोगों का पंद्रह आ गया, लेकिन आप लोगों को तो चौदह के साथ आइसो इलेक्ट्रॉनिक चाहिए तो ये आप लोगों का गलत हो गया। फिर क्या है ओ टू माइनस, तो ओ टू मतलब सिक्सटीन और माइनस वन है तो यहाँ पे प्लस वन करेंगे तो ये आप लोगों का सेवनटीन है, तो ये भी ऑप्शन आप लोगों का गलत है। यहाँ पे क्या है आप लोगों का N two plus, nitrogen N two मतलब फोर्टीन और प्लस वन है मतलब माइनस करेंगे तो आप लोगों का यहाँ पे थर्टीन आएगा, ओके। तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी भी गलत है। तो आप लोगों का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया क्वेश्चन नंबर वन का, तो आप लोग का क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया, ओके। अगर आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन आता है आइसो इलेक्ट्रॉनिक का तो आप लोग बना पाइएगा या नहीं। आइसो इलेक्ट्रॉनिक तो सबसे पहले किसके साथ पूछ रहा है, इसका पूछ रहा है इसका इलेक्ट्रॉनिक मतलब कि ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसमें मतलब कि इसमें भी जितना इलेक्ट्रॉन हो ऑप्शन में भी उतना ही, ये चारों में से उसका भी उतना ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, ओके। आइसो इलेक्ट्रॉनिक मतलब हम लोग जानते हैं सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो सभी का हम लोग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चेक किए और क्वेश्चन का आंसर बता दिए। आप लोग को क्वेश्चन नंबर वन समझ में आया या नहीं मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व कर चुके हैं, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करेंगे।
देखिए क्वेश्चन नंबर वन हम लोग देख चुके थे, क्वेश्चन नंबर वन का हम लोग का आया था सी एन माइनस वन। देखिए क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है, for an element two electron can not have the same. देखिए कोई भी इलेक्ट्रॉन के लिए दो इलेक्ट्रॉन जो है दो के लिए वो कभी भी सेम नहीं होगा ऑल क्वांटम नंबर। ओके, सभी के सभी क्वांटम नंबर किसी के लिए भी सेम नहीं हो सकते। ओके, एक लास्ट वाला जो होता है ना वो डिफरेंट होगा ही। तो इसका आप लोगों का ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर टू का। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following represents the electronic configuration of an inert gas. तो देखिए इनर्ट गैस का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है ना वो फुल्ली फिल्ड होगा। ओके, इनर्ट गैस वही होता है जो फुल्ली फिल्ड होता है। तो आप लोग देख सकते हैं कौन सा ऐसा है। देखिए ये फोर एस वन है, ये फुल्ली फिल्ड नहीं है। ये क्या आप लोग का, ये भी थ्री एस वन है, ये भी फुल्ली फिल्ड नहीं है। और इसमें क्या है देखिए, इसमें one S two, two S two और टू पी सिक्स और three S two, three P six. हाँ, ये ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट है। यह एक फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल है और ये इनर्ट गैस है। तो देखिए दो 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 चार, चार छः दस, दो बारह छः अठारह, अठारह पे कौन होता है, आर्गन। और आप लोगों को पता होगा इनर्ट कौन, इनर्ट गैस कौन कौन होता है। इनर्ट गैस होता है neon, argon, krypton, neon, argon, krypton, xenon, radon. Okay, ये सभी आप लोगों का कौन सा गैस है, ये सभी आप लोगों का इनर्ट गैस है। और आप लोग एटॉमिक इसको, इसका जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखें तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एटीन आया और एटीन आप लोगों का किसका होता है, एटीन होता है आप लोगों का, एटीन किसका होता है आप लोगों का, आर्गन का होता है, जो कि एक इनर्ट गैस है। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर थ्री का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, क्वेश्चन नंबर थ्री का आप लोगों का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए मैं सभी क्वेश्चनों को अच्छे से एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आप लोग से एग्जाम में इसी प्रकार का कोई दूसरा क्वेश्चन पूछे तो आप लोग उसको गलत नहीं कीजिएगा, इसलिए। ओके, तो चलिए हम लोग question number one two three तीनों सॉल्व कर चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है, देखिए तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे रहा है और ये पूछ रही है आप लोग का मेटल है या फिर मेटलॉइड है या फिर नॉन मेटल है या फिर इनर्ट गैस है। तो देखिए ये आप लोग का क्या है, one S two, two S two, two P six और थ्री एस टू। तो आप लोग को ये पता होगा, ये इसका अगर स्टेबल फॉर्म पूछेंगे, पूछूँगी मैं आप लोगों से तो आप लोग क्या बताइएगा, one S two, two S two और टू पी सिक्स। और ये जो बाहर का बाहरी सेल में जो दो इलेक्ट्रॉन है वो लूज कर देगा ये इलेक्ट्रॉन। तो जो भी इलेक्ट्रॉन को लूज करता है तो वो आप लोग का मेटल होता है। मेटल देखिए, मेटल और नॉन मेटल के बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए। मेटल जो होता है वो आप लोग का लूज इलेक्ट्रॉन करता है और नॉन मेटल जो होता है वो आप लोग का गेन इलेक्ट्रॉन कर रहा, करता है। तो आप लोग इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देखिएगा तो ये आप लोग को इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो आप लोग बोलिएगा ये मेटल है। यही यहाँ पे थ्री एस टू है ना, तो यही यहाँ पे थ्री एस टू के जगह पे अगर three P four, three P जैसे थ्री डी एट रहता ना, तो ये आप लोग को दो इलेक्ट्रॉन गेन करके इलेक्ट्रॉनिक स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाने की कोशिश करता है तो आप लोग का वो नॉन मेटल होता है। लेकिन यहाँ पे थ्री एस टू है तो वो चाहेगा दो इलेक्ट्रॉन बस दे दे और वो अपना सही से स्टेबल हो जाए। ओके, तो आप लोगों को दो इलेक्ट्रॉन दे देगा, मतलब जो इलेक्ट्रॉन को दे दिया मतलब इलेक्ट्रॉन को लूज किया, इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो आप लोग बोल सकते हैं वो मेटल है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आप लोगों का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? क्वेश्चन नंबर फोर का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है? फाइव नंबर क्वेश्चन बोला which of the following is the electronic configuration of the transition element. तो ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है आप लोग को पता होना चाहिए। ट्रांजिशन एलिमेंट आप लोग डी ब्लॉक एलिमेंट को ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। किसको बोलते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट? ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं आप लोग डी ब्लॉक एलिमेंट को। तो इसमें देखिए कौन सा डी ब्लॉक एलिमेंट होता है, तो जिसमें last electron enters in D subshell. Okay, तो इसमें तो डी का तो है ही नहीं, इसमें भी लास्ट इलेक्ट्रॉन डी सबसेल में नहीं एंटर कर रहा है, इसमें भी लास्ट इलेक्ट्रॉन डी सबसेल में एंटर नहीं कर रहा है। लेकिन इसमें देखिए, इसमें आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ना, इसमें इसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन डी में दो इलेक्ट्रॉन इंटर कर रहा है, तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल। ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है? डी ब्लॉक एलिमेंट्स है ट्रांजिशन एलिमेंट। और डी ब्लॉक हम लोग कैसे पहचानते हैं? जो आप लोग का लास्ट इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल में, डी ऑर्बिटल में फिल कर रहा होगा। ओके, वही होता है आप लोगों का। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन तक देख चुके हैं, अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या आप लोग का the quantum number which represents the position and energy of an electron is known है। तो देखिए जो आप लोगों को पोजीशन और एनर्जी बताता है ना, तो वो हम लोग एन से पता करते हैं। ओके, आप लोगों को पता होना चाहिए, नहीं पता है तो अभी सुन लीजिए। पोजीशन और एनर्जी हम लोग एन के एन से बताते हैं। तो एन जो होता है आप लोगों को, एन एन जो होता है आप लोगों का प्रिंसिपल Quantumnumber है। यही एजीमुथल Quantumnumber के बारे में पूछूं तो ये आप लोग का एल होता है। यही स्पिन Quantumnumber का तो एम भी कोई बताते हैं, कोई एस भी बताते हैं। नहीं, स्पिन Quantumnumber का एस हो जाता है और मैग्नेटिक Quantumnumber का आप लोगों का हो जाता है, मैग्नेटिक मैग्नेटिक Quantumnumber का हो जाता है आप लोगों का एम हो जाता है। ओके, तो चलिए हम लोग प्रिंसिपल, एजीमुथल और स्पिन और मैग्नेटिक सभी का सभी देख चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन में हम लोग सिक्स तक सॉल्व कर लिए हुए। सेवन में क्या पूछ रहे हैं, the number of unpaired electron in N I two plus. तो पूछ रहा है आप लोगों से एन आई टू प्लस में नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना है। ओके, तो आप लोगों को क्या करना होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कैसे बताते हैं, तो आप लोग पहले इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिएगा, फिर आप लोगों को पता चलेगा इसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना है। तो एन आई टू प्लस के बारे में बात किया जा रहा है ना, तो सबसे पहले एन आई जिसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी एट है, इसका अगर मैं आप लोगों को बोलूँगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए तो इसका होता है three D eight four S two.
ओके, थ्री डी एट और फोर एस टू। तो इसमें क्या बोला है, टू प्लस मतलब दो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देना है। ओके, तो ये बचा थ्री डी एट। तो आप लोग को थ्री डी एट, एट पता होगा डी में फाइव ऑर्बिटल होते हैं, एक दो तीन चार और एक पाँच। इसमें एट को फिल करना है तो एक दो तीन चार पाँच, फिर छः सात आठ। तो इसमें दो जो ऐसे हैं, दो आप लोगों को अनपेयर्ड ऑर्बिटल है। तो आप लोगों का सेवन नंबर का कौन सा करेक्ट हो जाएगा, देख लीजिए, दो कहीं दिया हुआ है, हाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा सेवन नंबर का। ओके, समझ में आया क्या पूछा जा रहा था, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो आप लोग को इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना था और फिर बता देना था इसमें कितने नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है number of unpaired electron in d orbital of an element atomic number twenty nine in ground state. तो देखिए एटॉमिक नंबर उसका है ट्वेंटी नाइन और पूछ रहा है इसका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा। तो अगर मैं आप लोगों को इसका पूछूँ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो होता है थ्री डी टेन और फोर एस जीरो। तो आप लोगों से पूछ रहा है डी में आप लोगों के नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं। तो आप लोगों को क्या दिख रहा है, इसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं है, थ्री डी टेन पूरा फुल्ली फिल्ड है। तो आप लोगों का इसका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। कौन सा, जीरो जिसमें ऑप्शन दिया होगा ना, वो आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर एट का आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। देखिए मैं आप लोगों के, देखिए गेस पेपर तो आप सभी के पास होगा और आंसर भी उसमें दिया हुआ है, लेकिन आप लोगों को समझना ज़्यादा ज़रूरी है, इसके लिए मैं आप लोगों को ये वीडियो बनाई हूँ। और हर एक क्वेश्चन का मैं आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप लोग खुद देख ही रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आप लोगों को एट तक बता दी मैं, अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है, which of the following series is paramagnetic. तो आप लोगों से पूछा जा रहा है इसमें आप लोगों उसका पैरामैग्नेटिक कौन सा है, कॉपर है, मतलब कॉपर क्रिस्टल कहने का मतलब है सी यू है, या फिर सी यू प्लस है, या फिर सी यू टू प्लस है, या फिर एच टू है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ पैरामैग्नेटिक होता है क्या है। तो जिसमें number of unpaired electron present होंगे ना, वो आप लोगों का पैरामैग्नेटिक होगा। तो जैसे आप लोग एन आई टू प्लस में देखिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन था दो, और देखिए एटॉमिक नंबर जिसका ट्वेंटी नाइन था तो उसका एटॉमिक, उसमें तो कोई और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था ही नहीं, तो आप लोगों का हो गया था जीरो। तो इसमें पूछा जा रहा है आप लोगों से कौन सा ऐसा है जिसमें आप लोगों को जो पैरामैग्नेटिक होगा, मतलब जिसमें आप लोगों का नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो आप लोगों को इतना तो पता ही होगा, कॉपर जो कॉपर क्रिस्टल है, कॉपर का एटॉमिक नंबर आप लोगों का ट्वेंटी नाइन होता है। तो ट्वेंटी नाइन का अभी मैं आप लोगों को बताई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसमें जीरो होता है। तो ये आप लोगों का करेक्ट नहीं होगा क्योंकि इसमें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो आप लोगों का वही ऑप्शन करेक्ट होगा जिसमें आप लोगों के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। और सी यू प्लस में, सी यू प्लस वन में देखिएगा तो इसका भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिएगा तो इसमें भी कोई आप लोगों को नंबर ऑफ अनपेयर्ड नहीं मिलेगा। आप लोग जब सी यू टू प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिएगा तो आप लोगों को पता चलेगा आप लोगों को इसी में नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोगों को समझ में आ गया। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए आप लोगों से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो में जो भी एडवर्टाइजमेंट आएगा उसको पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन तक हम लोग सॉल्व कर लिए हुए। क्वेश्चन नंबर टेन के आप लोग का cerium at an atomic number fifty eight is an element of, तो आप लोग का जिसका एटॉमिक नंबर फिफ्टी एट होता है ना, वो आप लोगों का कौन सा एलिमेंट होगा। ओके, वो एस ब्लॉक का होगा या पी ब्लॉक का होगा या डी ब्लॉक का होगा या एफ ब्लॉक का होगा, पूछा जा रहा है। तो आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोग का इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, दो आठ आठ अट्ठारह अट्ठारह और बत्तीस करके। तो आठ दो दस आठ अट्ठारह, अठारह दूना छत्तीस, अठारह चौवन, तो आप लोग का इसमें जा रहा है। ओके, तो आप लोग देखिएगा किसमें है ये, तो आप लोगों को पता चलेगा ये जो है ना आप लोगों का एफ ब्लॉक का एलिमेंट है। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होगा, जिसका एटॉमिक नंबर फिफ्टी एट होगा ना, वो आप लोगों का एफ ब्लॉक का एलिमेंट होगा। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे next question, the magnetic quantum number is related to. तो देखिए मैग्नेटिक क्वांटम नंबर किससे रिलेटेड होता है, तो साइज से आप लोगों का एन रिलेटेड होता है। ओके, और इसमें पूछा जा रहा है आप लोगों से मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर आप लोगों का ओरिएंटेशन से रिलेटेड होता है। ओके, और मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होता कहाँ से कहाँ तक है, माइनस एल टू एल। और एजीमुथल क्वांटम नंबर कहाँ से कहाँ तक होता है, zero to N minus one. Question number four eleven का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आप लोग का magnetic quantum number is related to orientation. तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए मैं जिससे जिस पीडीएफ से पढ़ा रही हूँ वो, वो पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर कर दूंगी, तो जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है उसको ज्वाइन कर लीजिए। ओके, बहुत सारे देखिए तीन सौ स्टूडेंट ज्वाइन है टेलीग्राम ग्रुप में, लेकिन टेलीग्राम ग्रुप में मैं शेयर नहीं करूंगी, मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर करूंगी। टेलीग्राम चैनल में देखिए अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा तो आप लोग क्या कीजिएगा, आप लोग टेलीग्राम पे जाइएगा, capital S capital U capital P, मतलब SUPRIYA EDUCATIONHUB पूरा का पूरा कैपिटल लिखिएगा और उस ग्रुप में हंड्रेड से ज़्यादा है, ओके, तो आप लोग उस ग्रुप में ऐड हो जाइएगा। और जिसमें तीन सौ के आसपास है तो उस ग्रुप में नहीं भी ऐड होइएगा तो कोई बात नहीं, वो, वो तो ये टेलीग्राम ग्रुप है और ये टेलीग्राम चैनल है। टेलीग्राम चैनल पे मैं पीडीएफ लिंक वगैरह शेयर करूंगी। टेलीग्राम ग्रुप में, ग्रुप में मैं आप लोगों से बात करती हूँ, आप लोगों से सजेशन लेती हूँ और कुछ कुछ बात होता है। ओके, तो चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन तक देख चुके हैं, अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या दे, दे दिया हुआ है आप लोगों को, correct set of four quantum number for the valency electron of rubidium Z equal to thirty seven S. तो देखिए ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं अच्छे से समझाती हूँ आप लोगों को।
क्या बोल रहा है इसमें, रुबिडियम का इलेक्ट्रो एटॉमिक नंबर दे दिया हुआ है थर्टी सेवन। अगर मैं आप लोगों से इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछे तो इसका होता है क्रिप्टन और फाइव एस वन। तो देखिए फाइव एस वन है मतलब आप लोगों से इसमें एन पूछा जाए तो एन क्या होगा आप लोगों को, एन इक्वल टू फाइव होगा। तो आप लोग इस ऑप्शन को कट कर दीजिए। एस एस के लिए आप लोग का एल का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। तो आप लोग इसको और इसको भी कट कर दीजिए, आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। समझ में आया कैसे देखते हैं? देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में आएगा तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the number of orbital in any principal energy level is given by. तो ये क्या पूछ रहा है, principal energy level number of orbital is given by. तो ये आप लोग का क्या हो जाएगा, एन ए स्क्वायर। तो थर्टीन का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, when the azimuthal quantum number L equal to zero the shape of the orbital will be. तो देखिए आप लोगों का इसका क्या होगा, मैं अच्छे से समझाती हूँ। यहाँ एल इक्वल टू वन है, देखिए अगर आप लोग का एल इक्वल टू जीरो रहता है मतलब वो एस ऑर्बिटल में है उसका। ओके, तो एस ऑर्बिटल कहने का मतलब है एस आप लोग का जो है ना वो एस्फेरिकल होता है। तो ये आप लोग का एस्फेरिकल नहीं होगा क्योंकि एल जीरो नहीं है। अगर एल जीरो रहता है मतलब वो एस ऑर्बिटल का है और एस ऑर्बिटल आप लोग का एस्फेरिकल होता है। अगर एल इक्वल टू वन है तो आप लोग बोल सकते हैं वो पी ऑर्बिटल का है। और पी ऑर्बिटल का शेप क्या होता है, तो पी ऑर्बिटल का शेप होता है आप लोग का डबल शेप। तो ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, समझ में आया बी कैसे करेक्ट होगा। अगर देखिए अगर एल इक्वल टू वन नहीं देके एल इक्वल टू टू देके पूछता है तो क्या होता है, तो एल इक्वल टू टू कहने का मतलब है आप लोगों का वो डी ऑर्बिटल में है और डी ऑर्बिटल का शेप होता है आप लोग का डबल डम्ड शेप। तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाता है। अगर आप लोग को एल इक्वल टू दो भी नहीं देके थ्री देता तो उसका मतलब वो आप लोग का एफ ब्लॉक का एफ ब्लॉक ऑर्बिटल का हो जाता तो उसका शेप आप लोगों का कॉम्प्लिकेटेड होता है। ओके, तो आप लोग को समझ में आ गया। अगर एल इक्वल टू जीरो या फिर वन या फिर टू या फिर थ्री कुछ भी पूछा जाए तो आप लोग बता दीजिएगा आराम से। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आप लोगों को क्या लगता है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, आप लोगों को ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ओके, अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या आप लोग का, the presence of three unpaired electron in the nitrogen atom can be explain by. तो देख क्या पूछ रहा है आप लोगों से, presence of three unpaired electron nitrogen atom में तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ना वो कौन सा थ्योरी आप लोगों को एक्सप्लेन करता है। ओके, तो पूछा जा रहा है तो आप लोगों को ये है ना ये हुंड्स रूल आप लोगों को एक्सप्लेन एक्सप्लेन मतलब कि एक्सप्लेन करता है। आप लोगों को Hund's rule, Aufbau principle, uncertainty principle, Pauli exclusion principle सभी के सभी आप लोगों को अच्छे से आना चाहिए। ओके, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के बारे में जो बताता है नाइट्रोजन के कैसे कैसे इलेक्ट्रॉन फिल होगा ये आप लोगों का हुंड्स रूल ही बताता है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी जो दिया हुआ है ना वो बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है आप लोग का, the maximum number of electron in a principal shell are. तो आप लोगों का मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा प्रिंसिपल सेल में, तो ये आप लोगों का maximum, maximum number of electron in principal shell is two N square. तो आप लोगों का सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर थ्री जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए सेवेंटी नंबर क्वेश्चन क्या है, number of unpaired electron in lithium metal atom is. तो आप लोगों से पूछा जा रहा है लिथियम में आप लोगों का नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए लिथियम का एटॉमिक नंबर तो hydrogen helium lithium, hydrogen helium lithium, lithium का थ्री होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा one S two two S one. तो आप लोगों का इसमें नंबर, इसमें टू एस में तो एक ही और होता है ना, तो ये आप लोगों का टू एस में एक है, तो आप लोगों का नंबर ऑफ अनपेयर्ड कितना है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड है आप लोगों का एक। तो सत्रह का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इलेक्ट्रॉन is तो इलेक्ट्रॉन क्या आप लोग का अल्फा पार्टिकल या अल्फा बीटा पार्टिकल या हाइड्रोजन आयन या पॉजिट्रॉन। तो आप लोगों का इलेक्ट्रॉन जो होता है ना, ये आप लोग का कौन सा है, alpha beta particle, electron और अल्फा बीटा पार्टिकल। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, D orbital contain maximum electron. तो मैं आप लोगों को थोड़ी देर पहले ही बताई थी डी इलेक्ट्रॉन कितना, कितना मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल को कर सकता है। तो देखिए अगर मैं एस का बोलूँगी तो एस का दो होता है, पी का बोलूँगी तो पी का सिक्स होता है, डी का बोलूँगी तो डी का टेन होता है, और एफ का बोलूँगी तो आप लोग का एफ का फोर्टीन होता है। तो आप लोगों को चारों के चारों पता होना चाहिए, कोई भी एग्जाम में पूछेगा तो आप लोग बता दीजिएगा। इसमें डी ऑर्बिटल पूछ रहा है तो डी का आप लोगों का टेन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर नाइनटीन का थ्री करेक्ट हो जाएगा। ओके, अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आज का हम लोगों का लास्ट क्वेश्चन क्या है, आज का हम लोग का लास्ट क्वेश्चन है an element having atomic number thirty seven is. तो देखिए एटॉमिक नंबर थर्टी सेवन का मैं आप लोगों को थोड़ी देर पहले स्ट्रक्चर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताई थी, आर्गन फाइव एस वन। तो देखिए ये तो इनर्ट गैस नहीं है क्योंकि सिर्फ क्रिप्टन रहता है तो आप लोगों का इनर्ट गैस होता है। और ट्रांजिशन मेटल कब होता है, जब last electron enters in D orbital, तो डी ऑर्बिटल में जो होता है वो ट्रांजिशन मेटल होता है। और ये क्या बोल रहा है, एन हेलोजन, तो हेलोजन तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन होता है। ओके, तो ये आप लोग का एक्टिव मेटल करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आप लोगों का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए आज के वीडियो लेक्चर में क्या हुआ, आज के वीडियो लेक्चर में एटॉमिक स्ट्रक्चर के मैं बहुत सारा कंसेप्ट आप लोगों को बताई और उस पर बीस क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस भी करवाई। आप लोगों को ये क्लास कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अभी और भी आप लोगों के एटॉमिक स्ट्रक्चर से इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है मेरे पास, तो आप लोग बोलिएगा तो फिर मैं और, और भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव इसी तरीके से कंसेप्ट क्लियर करते हुए सभी क्वेश्चन करवा दूंगी। ओके, तो चलिए thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYAEDUCATIONHUB. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, आप लोगों का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है। चलिए थैंक यू, बाय।